आइए बच्चों अब बात करते हैं अबाउट डेट इक्विटी रेशियो, जिसको हम <clears throat> solvency ratios की कैटेगरीज में रखा करते हैं। Solvency ratios का मतलब होता है लॉन्ग टर्म Solvency Ratios, यानी जिसके तहत हम बिजनेस की लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी पोजीशन को एसेस करते हैं कि वो कितनी साउंड है या कितनी अनसाउंड है। ठीक है बच्चों, तो डेट इक्विटी रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो है नॉन करंट लायबिलिटीज, जिसको डेट्स भी आप कह सकते हैं, अपॉन शेयर होल्डर फंड, जिसे आप इक्विटी भी कह सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो डेट टू इक्विटी रेशियो ये भी एक प्योर रेशियो ही होता है, जैसे two is to one, three is to one या सिंपली थ्री या सिंपली टू, इस तरह से। और इस रेशियो का जो फॉर्मूला है वो non current liability upon shareholder fund, जिसको डेट्स और इक्विटी भी कहा जाता है। आ, इसका आइडियली जो है टू इज टू वन होना अच्छा रहता है। ये रेशियो लेकिन अगर टू इज टू वन से कम है तो वो ज़्यादा अच्छा है as compare to two is to one. और अगर ये रेशियो टू इज टू वन से ज़्यादा है तो that is not good for the business. ऐसा इसलिए होता है कि अगर आपकी नॉन करंट लायबिलिटीज़ यानी जो डेट्स हैं वही अगर आपके ज़्यादा होंगे as compare to your owner fund, जिसे इक्विटी कहते हैं, तो कोई भी फर्दर उसको ज़्यादा लोन देने में इच्छुक नहीं रहेगा, क्योंकि कम फर्म जो है वो ऑलरेडी डेट्स के बर्डन के तहत दबी हुई है। अगर डेट्स कम होते हैं तो और as compare to shareholder fund, तो फर्म और डेट्स अक्वायर करा कर सकती है as compare to high debt ratio. Low debt ratio जो है इज कंसिडर्ड बेटर। ठीक है बच्चों, अब नॉन करंट लायबिलिटीज निकालते कैसे हैं? तो बच्चों देखिए फिर से वही बात जो मैं आपको सिखाता आ रहा हूँ, ये आपके बहुत काम आने वाला है, मैंने पहले ही कहा था। लायबिलिटी साइड जिसमें तीन हेडिंग है, shareholder fund, non current liability और करंट लायबिलिटी, जोड़कर आता है टोटल एसेट्स। ठीक है बच्चों, ये देख लीजिए। और रही बात एसेट साइड की, तो अब रही बात एसेट साइड की बच्चों, तो एसेट साइड में देखिए क्या क्या आ सकता है। आपके एसेट साइड में आ सकते हैं नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स। ये मैंने आपको करंट रेशियो के टाइम में भी बताया, ये मैंने आपको क्विक रेशियो के टाइम में भी बताया बच्चों, और ये मैं आपको अब भी बता रहा हूँ। इन दोनों को जोड़कर कैपिटल एम्प्लॉयड आता है, इन दोनों को जोड़कर टोटल डेट्स आता है, है ना बच्चों। तो सपोज अगर आपको नॉन करंट लायबिलिटी निकालनी है तो देखिए आप कैसे कैसे निकाल सकते हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड के फॉर्मूले में शेयरहोल्डर फंड और नॉन करंट लायबिलिटी आता है। तो अगर आपका वो कैपिटल एम्प्लॉयड गिवन है और शेयरहोल्डर फंड गिवन है तो शेयरहोल्डर फंड को कैपिटल एम्प्लॉयड से माइनस कर दीजिए, यानी this minus this equal to this. उसी तरह से अगर कैपिटल एम्प्लॉयड और नॉन करंट लायबिलिटी गिवन है तो इसमें से इसको माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा शेयरहोल्डर फंड। क्लियर बच्चों? तो एक तरह से मैंने आपको नॉन करंट लायबिलिटी और शेयरहोल्डर फंड दोनों के फॉर्मूले बताए। इसको देखिए, total debts is equal to non current liability plus current liability. तो अगर टोटल डेट्स दे रखे हैं और करंट लायबिलिटी दे रखे हैं तो इसमें से इसे माइनस करिए, नॉन करंट लायबिलिटी आ जाएगा। और ये तो आप जानते ही हैं, अगर ये और ये दे रखे हैं तो इसमें से इसे माइनस करिए, करंट लायबिलिटी आ जाएगा। तो नॉन करंट लायबिलिटी का दूसरा फॉर्मूला भी हो गया बच्चों। तीसरा ये हो गया कि टोटल एसेट्स में से इन दोनों को माइनस कर दीजिए तो भी नॉन करंट लायबिलिटी आ जाएगा। क्लियर है बच्चों? तो नॉन करंट लायबिलिटी के तो ऐसे तीन फॉर्मूले बन गए, एक इसकी हेल्प से, एक इसकी हेल्प से और एक टोटल एसेट की हेल्प से। इसकी हेल्प से इसे माइनस करिए, ये आ गया। इसकी हेल्प से इसे माइनस करिए, ये आ गया। और इसकी हेल्प से इसमें से ये और ये दोनों माइनस करिए, ये आ गया। है ना काम की चीज़ बच्चों? अब बात करते हैं शेयरहोल्डर फंड की। तो कैपिटल एम्प्लॉयड के फॉर्मूले से तो मैंने बता ही दिया था कि इसमें से इसको माइनस करिए, ये आ गया। और दूसरा समझिए टोटल एसेट्स से वो कैसे आएगा। टोटल एसेट्स में से या तो इन दोनों को माइनस कर दीजिए तो भी शेयरहोल्डर फंड आ गया, या फिर टोटल एसेट में से टोटल डेट्स को डायरेक्ट माइनस कर दीजिए, शेयरहोल्डर फंड आ गया। है ना आसान और है ना बहुत काम का बच्चों। तो डेट टू इक्विटी रेशियो तो आपका यही सब है। ठीक है बच्चों। अब थोड़ा मैंने आपको कहा भी था कि मैं आपको साथ साथ बैलेंस शीट भी सिखाता चलूँगा, तो मैं आपको बता दूँ बच्चों कि बैलेंस शीट की जो लायबिलिटी साइड है, नॉन करंट लायबिलिटी उसका दूसरा हेडिंग होती है। और इस नॉन करंट लायबिलिटी के अंदर कौन-कौन सी सब हेडिंग्स आती हैं, आइए उसके बारे में बात करते हैं बच्चों। देखिए बच्चों, इसके अंदर जितने भी हेडिंग्स आती हैं उनको एल डॉल के नाम से जाना जाता है। एल डॉल का एल होता है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, डी होता है डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज नेट। ये वैसे भी नॉन इवैल्यूएटिव है बच्चों, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज नेट, तो इसको लेके जो है बस इन नाम ध्यान रखिएगा। अकाउंटिंग रेशियो वाले क्वेश्चन में ये हेडिंग आपको, ये सब हेड आपको मिलेगा ही नहीं, ठीक है, बट बैलेंस शीट के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा। नॉन करंट लायबिलिटी जो बैलेंस शीट का तीसरा हेड होता है लायबिलिटी साइड का, उसके अंदर ये चार सब हेड आते हैं, जिसमें दूसरा सब हेड है deferred tax liabilities net. O से है अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज, ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका तीसरा सब हेड। चौथे सब हेड की बात करते हैं, वो है बच्चों लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। तो इसके अंदर मैं आपको बता दूं बच्चों, ये जो दूसरा और तीसरा सब हेड है ये कम ही मिलेंगे आपको, पहला और चौथा ही ज़्यादा मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग और लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। वैसे होते हैं चार सब हेड हैं, जिसको हम एल डॉल के नाम से जानते हैं। एल डॉल, डॉल की spelling D O double L होती है ना बच्चों, तो समझ लो मैंने एक एल जो बाद वाला है उसमें से निकाल के इसे शुरू में लगा दिया तो बन गया एल डॉल। जैसे टॉस का मैंने एस टॉस बना दिया, ऐसे ही डॉल का मैंने एल डॉल बना दिया, ठीक है बच्चों। Long term borrowing, long term provision, deferred tax liabilities net और अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। और मैंने आपको कहा कि दोनों एल ही आपके ज़्यादा काम आएंगे as compare to other two sub heads, ठीक है बच्चों। अब बात करते हैं बच्चों about share holders fund as a head of a balance sheet. तो ये लायबिलिटी साइड का सबसे पहला हेड होता है शेयर होल्डर्स फंड, जिसे आप इक्विटी भी कहते हैं। इसके अंदर तीन ही सब हेड्स आया करते हैं, जिसको हम एस आर एम के नाम से जानते हैं। S R M, S for share capital, R for R for reserve and surplus, reserves and surplus, और M for money received against share warrants. ठीक है बच्चों, तो एस आर एम इसमें भी आपका तीन में से केवल दो ही हेड्स सब हेड्स काम आते हैं, शेयर कैपिटल और reserve and surplus. Share capital में मेनली आपका इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर ये सब होते हैं, उनमें भी इनकी आपको पेड अप वैल्यू को ध्यान रखना है। सब्सक्राइब एंड फुली पेड और सब्सक्राइबर नॉट फुली पेड होते हैं, उनको लिया जाता है, ऑथराइज और इशूड कैपिटल को नहीं लिया जाता। रिजर्व्स एंड सरप्लस में आपके हर तरह के रिजर्व्स आ जाते हैं, जैसे कि आपका debenture, uh, redemption reserve, capital redemption reserve, capital reserve, security premium reserve, revaluation reserve, आपने general reserve, investment fluctuation reserve, workman compensation reserve, उसके अलावा कोई और अगर रिजर्व बना रखा होगा तो वो हो गया। उसके अलावा सरप्लस आता है, जिस तरह से आपका balancing statement of P and L कहलाता है। ये सरप्लस वही है जैसे profit and loss appropriation account होता है in the case of partnership firm. ठीक है, तो जो क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है और डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा, दोनों ही यहीं लिखे जाते हैं। Debit balance as a negative item लिखा जाता है, पॉजिटिव आइटम के तौर पे क्रेडिट बैलेंस होता है। Money receive against share warrants जो है वो कम ही पूछा जाता है, कम ही दे रखा होता है। ठीक है, तो आपका इस तरह से ये शेयर होल्डर फंड आता है। और <clears throat> आपका डेट इक्विटी रेशियो के अंदर दो, दोनों चीज़ें आती हैं, मैंने दोनों के फॉर्मूले बता दिए, दोनों के लायबिलिटीज़ और दोनों के जो है, सॉरी, दोनों के हेड्स और सब हेड्स ही बता दिए। दोनों जो हेड होते हैं इनके अंदर के सब हेड्स, उसका एल्डॉल था, इसका एस आर एम होता है। ठीक है बच्चों, और ये रेशियो जितना लो रहे उतना ही अच्छा होता है। और ये दोनों ही, ये जो है आपका डेट टू इक्विटी रेशियो, ये आपका, अ, Solvency ratios के अंदर आता है, यानी कि लॉन्ग टर्म Solvency ratios. अब हम बात कर लेते हैं बच्चों about total asset to debt ratio. Total asset to debt ratio, ये जो हमारा total asset to debt ratio है, ये भी Solvency ratios के अंदर ही आया करता है, यानी हम कह सकते हैं सॉल्वेंसी रेशियो का ये दूसरा रेशियो है उस हेडिंग का। Total asset to debt ratio में आपको लेना होता है टोटल एसेट्स को और डिवाइड करना होता है नॉन करंट लायबिलिटीज से। यानी जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो तो नॉन करंट लायबिलिटीज और शेयर होल्डर फंड के बीच का रिलेशन है, उसको एक्सप्रेस करता है। Total asset to debt ratio आपके टोटल एसेट और नॉन करंट लायबिलिटीज के बीच के रेशियो को, रिलेशन को एक्सप्रेस करता है। ये ये भी बताता है कि आपके टोटल एसेट्स की फंडिंग का कितना प्रपोर्शन जो है नॉन करंट लायबिलिटीज के थ्रू आया है। ठीक है, इस रेशियो का हाई रहना अच्छा रहता है क्योंकि ये रेशियो जितना हाई रहेगा इसका मतलब होता है कि टोटल एसेट्स में आउटसाइडर्स का जो कंट्रीब्यूशन है वो कम है। लेकिन अगर ये रेशियो लो रहा करता है इसका मतलब आपकी ओवरऑल एसेट्स में को अक्वायर करने में जो आउटसाइडर्स फंड हैं उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है। तो this ratio has to be high. The high debt, uh, total asset to debt ratio is considered better as compared to, uh, lower total asset to debt ratio. Clear बच्चों? यहाँ भी मैं आपको बैलेंस शीट वाली बात ही बताने जा रहा हूँ क्योंकि मैंने कहा था ना आप लोग बच्चों कि ये बहुत काम की चीज़ है। Share holder fund, non current liabilities, current liabilities, non current assets, current assets, total assets, total assets. Clear बच्चों? ये दोनों जोड़कर कैपिटल एम्प्लॉयड, ये दोनों जोड़कर टोटल डेट्स। अब जैसे आपको इस total asset to debt ratio में नॉन करंट लायबिलिटी चाहिए, ये तो मैंने बताई थी आपको कैसे आती है, है ना। अब टोटल एसेट कैसे आते हैं वो बहुत पहले ही बता चुका था करंट रेशियो के टाइम में, एक बार और दोबारा बता देता हूँ। ठीक है बच्चों, इन तीनों को जोड़िए तो आप पहुँच गए। टोटल डेट्स में केवल शेयर होल्डर फंड जोड़िए तो भी आप पहुँच गए। कैपिटल एम्प्लॉयड में करंट लायबिलिटी जोड़िए तो भी आप पहुँच गए। तीन फॉर्मूले तो यही हो गए, चौथा ये रहा non current asset plus current asset, है ना बच्चों। तो इस तरह से देखिए ये हमारा total asset to debt ratio भी कंप्लीट हो गया। ठीक है बच्चों, अब बात करते हैं बच्चों अबाउट प्रोप्राइटरी रेशियो। प्रोप्राइटर होता है हमारा ओनर, तो एक तरह से हम प्रोप्राइटरी रेशियो के जरिए ओनर्स के, अ, फंड के बारे में बात करेंगे। ठीक है बच्चों, इसका फॉर्मूला होता है शेयर होल्डर फंड या owners fund upon total assets. इसके जरिए हम ये देखना चाह रहे होते हैं कि हमारे टोटल एसेट्स में ओनर्स फंड का कितना कंट्रीब्यूशन है। मैं यहाँ पे आपको बता दूं बच्चों कि इस रेशियो का भी हाई रहना is good for the business. इसका मतलब होता है कि जो आपकी एसेट्स हैं उनमें मेजॉरिटी ऑफ फंडिंग आपका या ज़्यादा फंडिंग जो है आपकी ओनर्स फंड के थ्रू करी गई है as compare to outsider fund. ये रेशियो प्योर रेशियो के तौर पे ही एक्सप्रेस किया जाता है, पर आपको कभी कभार ये परसेंटेज में भी एक्सप्रेस किया हुआ मिल सकता है। ठीक है बच्चों, रही बात इसके फॉर्मूलेज की, इनके इंडिविजुअल फॉर्मूलेज की, तो वो डेट टू इक्विटी रेशियो के अंदर और भी total asset to debt ratio के अंदर मैं सारा ही डिस्कस कर चुका हूँ। ठीक है बच्चों, तो ये रेशियो भी आपका एक तरह से कवर्ड हो गया। अब बात करेंगे बच्चों अबाउट इस कैटेगरी के, ये हाँ मैं थोड़ा ये और बता दूं कि प्रोप्राइटरी रेशियो भी आपका Solvency Ratios का ही थर्ड रेशियो है, यानी Solvency Ratios की कैटेगरी में ही आया करता है ये भी। अब इसके अंदर जो चौथा और आखिरी रेशियो है वो है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। अब ये जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो होता है वो आपका एक इकलौता ऐसा रेशियो है जो प्योर रेशियो के टाइम्स, अ, के तौर पे एक्सप्रेस नहीं किया जाता। This ratio is expressed in times, और इसका फॉर्मूला भी काफ़ी अलग होता है बाकी रेशियो से। इसका फॉर्मूला हुआ करता है net profit before interest and tax upon interest on long term debts. तो एक तरह से ये रेशियो ये चेक कर रहा होता है कि आपका जो वो है प्रॉफिट है, क्या फर्म इतना प्रॉफिट कमा रही है या नहीं कमा रही, कि वो अपने interest on long term debts को पे करने में कितनी सक्षम है, या interest on long term debts profit के थ्रू कितना कवर्ड है। ये रेशियो टाइम्स में एक्सप्रेस किया जाता है। ठीक है बच्चों, ये रेशियो जितना ज़्यादा टाइम्स आएगा इसका मतलब उतना ही गुड है ये for the business. This ratio is considered better if it is high as compare to than when it is low. Clear बच्चों?
क्योंकि जितना ज़्यादा ये आएगा निकल कर, जितने ज़्यादा ये टाइम्स होगा, इसका मतलब इंटरेस्ट उतना ही कवर्ड है, और जितना कम टाइम से निकल कर आएगा उतना ही ये कम कवर्ड है interest on the long term debts. तो जो भी लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस होंगे, banks and other financial institutions, वो हाई इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वाली कंपनी को प्रेफर करेंगे फर्दर लोन देने के लिए as compare to low interest coverage ratio वाली कंपनीज। अब ये NPBIT, net profit before interest and tax है क्या? आ जाइए बच्चों इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, net profit before interest and tax का मतलब होता है कोई भी इंटरेस्ट, कोई भी टैक्स देने से पहले का profit, that is called net profit before interest and tax. इसको हम ऐसे निकाल सकते हैं, अगर आपको नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है तो उसमें टैक्स को प्लस करिए और उसमें इंटरेस्ट को भी प्लस करिए, टैक्स और इंटरेस्ट दोनों प्लस करिए। अगर आपको सिर्फ नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे रखा है तो सिर्फ इंटरेस्ट को प्लस करिए। ध्यान रखिएगा बच्चों, because net profit after tax का मतलब होता है net profit after both interest and tax, तब तो आपको टैक्स और इंटरेस्ट दोनों प्लस करने हैं। नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स का मतलब होता है net profit after interest but before tax, तो क्योंकि ये ऑलरेडी बिफोर टैक्स है इसलिए इसमें टैक्स ऐड नहीं करते, सिर्फ इंटरेस्ट ऐड करते हैं। ठीक है बच्चों, अब टैक्स अगर रुपीज़ में दे रखा है बहुत अच्छी बात है, अगर टैक्स रुपीज़ में नहीं दे रखा तो टैक्स कैसे निकालेंगे? जो भी आपको टैक्स रेट दे रखा होगा वो into net profit before tax, net profit before tax into tax rate by hundred, या फिर tax rate upon hundred minus tax rate into net profit after tax. Normally ये वाला फॉर्मूला ही आपको निकालने को आएगा, क्योंकि अगर नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे ही रखा है तो हम टैक्स निकालेंगे ही क्यों? आई बात बच्चों समझे? क्योंकि ऐसा इसलिए किया जाता है, इस फॉर्मूले के लिए नीचे हंड्रेड माइनस टैक्स रेट इसलिए लिखा जाता है बिकॉज जो टैक्स होता है वो नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे निकाला जाता है नॉर्मली, मगर आपको नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे नहीं रखा, इसलिए नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के लिए पे निकालते समय ये थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ता है। सपोज टैक्स रेट ट्वेंटी परसेंट है तो ट्वेंटी अपॉन एट्टी आ जाएगा यहाँ पे, थर्टी है तो थर्टी अपॉन सेवेंटी आ जाएगा into net profit after tax. Clear बच्चों ये मेरी बात? हम चाहें तो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से net profit before tax direct निकाल सकते हैं। वो कैसे?
आप नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को 100 से मल्टीप्लाई करिए और नीचे 100 माइनस टैक्स रेट कर दीजिए, आप direct net profit before tax पे आ जाएंगे। अब आपको ऐसे में टैक्स निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बस आप सिंपली इंटरेस्ट निकालिए और उसको ऐड कर दीजिए नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में, आप N P B I T पे आ जाएंगे। क्लियर बच्चों? अब ये जो इंटरेस्ट है वो कैसे निकलता है और किस पे निकलता है? देखिए, इंटरेस्ट लॉन्ग टर्म डेट्स पे निकलना है, निकालना है आपको। लॉन्ग टर्म डेट्स के अंदर आपके long term loans from banks and other financial institutions आते हैं, एंड डेट्स के अंदर दूसरा आपका डिबेंचर्स भी आता है। तो वो इंटरेस्ट आपको जो भी गिवन इंटरेस्ट रेट होगा क्वेश्चन के अंदर, उसको डिबेंचर्स की पेड अप वैल्यू या लोन के जो टोटल अमाउंट है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आपका interest on long term debts निकल आएगा। क्लियर बच्चों? तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी आपका solvency ratios के चार रेशियोज में चौथा रेशियो है ये। ये इकलौता रेशियो ऐसा है जो टाइम्स में आता है, बाकी वैसे टाइम्स में आगे जाके आप पढ़ेंगे तो टर्नओवर ratios या एक्टिविटी ratios आया करते हैं। तो don't get confuse कि आप इसको जो है टर्नओवर रेशियो का पार्ट समझ लें, it's a part of solvency ratio. Clear बच्चों? इस वीडियो में इतना ही रखते हैं बच्चों। आ, अगले वीडियो में हम बाकी आ, जो बचे हुए दो हेडिंग्स ऑफ ratios हैं उनको डिस्कस करेंगे। एंड I hope बच्चों आपको ये वीडियो में जो है अच्छे ढंग से समझ में आएगा और इसके ज़रिए जो है आपके accounting ratios की जो प्रॉब्लम्स हैं आपको आया करती हैं, उनमें आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगी और उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हेल्प भी मिलेगी। Thank you बच्चों।